दोस्तों, आज के इस वीडियो के अंदर हम डिस्कस करने जा रहे हैं Income Tax Slab Rate के बारे में, जो यहाँ पर आपके लिए अप्लीकेबल होगी फॉर द असेसमेंट ईयर 23-24 में। दोस्तों, अगर आप Income Tax Return भरना चाहते हैं, अगर आप एक नागरिक हैं या आप वरिष्ठ नागरिक हैं, कोई कंपनी है या संस्था है या एचयूएफ है, तो इस केस में क्या यहाँ पर आपके लिए स्लैब रेट जो है लागू होने वाली है फॉर द असेसमेंट ईयर 23-24 में। तो दोस्तों, आज का ये वीडियो आपके लिए बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है। एंड अगर आप अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं करें तो प्लीज जल्द से जल्द चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और इस वीडियो को, इस इंफॉर्मेशन को ज्यादा से ज्यादा लोग के पास शेयर जरूर करिएगा। तो आइए स्टार्ट करते हैं अपने वीडियो को और बात कर लेते हैं यहाँ पर Income Tax Slab Rate के बारे में। तो दोस्तों, आइए स्टार्ट करते हैं अपने वीडियो को और सबसे पहले यहाँ पर बात कर लेते हैं, अगर आप एक इंडिविजुअल है, एचयूएफ है, एओपी है या बीओआई है या आर्टिफिशियल जुडिशियल पर्सन है, इस केस में आपकी रेट ऑफ इनकम टैक्स यहां पर क्या लागू होगी। यानी आप अगर इंडिविजुअल है, यानी आपकी एज 60 साल से कम है, या फिर अगर आप एक नॉन रेसिडेंट है, चाहे आपकी उम्र 60 या उससे ज्यादा भी क्यों ना हो नॉन रेसिडेंट के केस में, तो भी आपके लिए यहां पर जो इंडिविजुअल है उसी की जो रेट है वो यहां पर लागू होगी। दोस्तों, आइए समझते हैं असेसमेंट ईयर 23-24 के लिए क्या यहां पर रेट्स दी गई है। तो ध्यान रखिएगा, आपकी टोटल इनकम जो भी होगी उसका 2.5 लाख तक अगर आपकी टोटल इनकम है तो यहां पर आपको निल टैक्स रेट लगने वाला है, अगर आप इंडिविजुअल एचयूएफ की बात करें तो। इसी के साथ अगर आप 2.5 लाख से ज्यादा कमाते हैं, इनकम है आपकी 5 लाख तक अगर आपकी इनकम है तो 5% तक का आपको यहां पर टैक्स देना है। यानी आपकी 2.5 लाख से ऊपर और 5 लाख के अंदर अगर है, यानी मान के चलिए यहाँ पर 2.5 लाख तक यहाँ पर जो है आपका पूरा 2.5 लाख पर आपको 5% यानी 12,500 तक आपको टैक्स, यानी मैक्सिमम जो टैक्स है वो यहाँ पर आपको लगने वाला है। इसी के साथ दोस्तों, अगर आपकी इनकम 5 लाख से ऊपर और 10 लाख के अंदर है तो 20% का टैक्स यहां पर आपको देना होगा, यानी 20% आपकी इनकम का यहां पर आपको टैक्स में चला जाएगा। ध्यान रखिएगा, यहां पर 20% कितना हुआ, 5 लाख पर 1 लाख रुपया हुआ, तो यानी 12,500 आपको यहाँ पर 5 लाख तक देना है और 5 लाख से 10 लाख तक आपको 1 लाख तक देना है, तो यानी 1,12,500 टोटल मिलाकर यहाँ पर आपका टैक्स बनता है। इसी के साथ दोस्तों, अगर आपकी इनकम 10 लाख से ऊपर है तो 30% आपको यहाँ पर टैक्स देना पड़ेगा। ध्यान रखिएगा, 1,12,500 तो ऑलरेडी आपको 10 लाख तक देना है और 10 लाख से ऊपर जितनी भी आपकी इनकम है, 20 लाख होती है, 30 लाख होती है, तो यहाँ पर 30% सीधा सीधा टैक्स चार्ज हो जाएगा 10 लाख के ऊपर। तो ये तो हमने यहाँ पर बात कर ली, अगर आप इंडिविजुअल है तो यहाँ पर आपकी स्लैब रेट 2.5 लाख से स्टार्ट होती है। पर दोस्तों, अगर आप सीनियर सिटीजन है, या फिर सुपर सीनियर सिटीजन है तो उस केस में क्या स्लैब रेट होगी, आइए वो भी जान लेते हैं। दोस्तों आइए यहाँ पर बात कर लेते हैं सीनियर सिटीजन और सुपर सीनियर सिटीजन के लिए क्या Income Tax Slab Rate यहाँ पर होने वाली है। तो सबसे पहले ये जान लेते हैं किन्हें हम सीनियर सिटीजन कहेंगे और किन्हें हम सुपर सीनियर सिटीजन कहने वाले हैं। तो अगर आपकी एज 60 साल से ज्यादा है बट 80 साल से कम है तो यहाँ पर आप सीनियर सिटीजन की कैटेगरी में आएंगे, आप रेसिडेंट इंडियन होने चाहिए। इसी के साथ साथ जो सुपर सीनियर सिटीजन है जिनकी एज 80 साल से ज्यादा होनी चाहिए और ये भी रेसिडेंट इंडिविजुअल होने चाहिए। अब इनकी स्लैब रेट के बारे में बात कर लेते हैं। तो यहां पर अगर आप सीनियर सिटीजन है, आपकी एज 60 या 80 के अंदर है, तो यहां पर आपकी लिमिट जो स्टार्ट होगी वो 2.5 लाख से नहीं सर, यहां पर 3 लाख रुपए से स्टार्ट होगी, यानी 3 लाख तक आपको कोई भी टैक्स नहीं देना। 3 लाख से 5 लाख आपको यहां पर फिर से 5% लग जाएगा, यानी 10,000 रुपये यहां पर आपको देना पड़ेगा मैक्सिमम टैक्स। इसके बाद 5 लाख से बी-, अ, 10 लाख तक आपको 20% यानी 1 लाख रुपए आपको मैक्सिमम टैक्स देना होगा। एंड 10 लाख से ऊपर जाती है तो 30% टैक्स रेट चार्ज होगा, यानी 1,10,000 आपको 10 लाख तक देना है और 10 लाख तक ऊपर आपकी जितनी भी इनकम जाती है उस पर 30% का टैक्स रेट आपको यहाँ पर देना पड़ेगा। दोस्तों इसी के साथ अब यहाँ पर हम बात कर लेते हैं सुपर सीनियर सिटीजन की, जिनकी एज 80 या उससे ज्यादा है। तो यहां पर आपको छूट दी गई है 5 लाख रुपए तक, यानी 5 लाख तक आपको कोई भी टैक्स नहीं लगेगा अगर आपकी एज 80 या उससे ज्यादा है। 5 लाख से 10 लाख तक आपको 20% की टैक्स रेट लगेगी और 10 लाख से ऊपर आपको यहां पर 30% की टैक्स रेट चार्ज होने वाली है। दोस्तों ये तो हमने बात कर ली ओल्ड स्लैब रेट की। अब यहां पर हम आपको बताते हैं न्यू स्लैब रेट क्या है सेक्शन 115 BAC के तहत है। तो यहां पर चाहे आप सीनियर सिटीजन हो या नॉन सीनियर सिटीजन हो, आपके लिए सेम यहां पर 2.5 लाख की छूट मिलेगी, आपको 3 लाख या 5 लाख की यहां पर छूट नहीं मिलने वाली है। ये बात आप ध्यान में रखिएगा। दोस्तों आइए यहां पर आप स्लैब रेट देख लेते हैं, न्यू स्लैब रेट। तो यहां पर 2.5 लाख तक आपके लिए नील रहेगी और 2.5 से 5 लाख तक यहां पर आपको 5% का टैक्स चार्ज होने वाला है। 5 लाख से 7.5 लाख तक यहां पर जो आपको 10% का यहां पर टैक्स रेट चार्ज होगा। 7.5 से बात करें दस, अ, 10 लाख तक की तो यहां पर 15% का टैक्स चार्ज होगा। 10 लाख से 12.5 लाख तक आपको यहां पर 20% का टैक्स चार्ज होगा और 12.5 से अगर यहां पर 5 लाख तक की आपकी इनकम है तो यहां पर 25% का टैक्स चार्ज होने वाला है। इसी के साथ अगर आपकी इनकम 15 लाख से ऊपर है तो यहां पर 30% का टैक्स चार्ज यहां पर होगा। तो दोस्तों इस हिसाब से यहां पर जो न्यू स्लैब रेट है वो यहां पर रखी गई है आप सभी लोगों के लिए। जो यहां पर ओल्ड स्लैब रेट ऑप्ट नहीं करना चाहता वो न्यू को भी यहां पर ऑप्ट कर सकता है, पर ध्यान रखिएगा यहां पर आपके कुछ डिडक्शंस, कुछ एग्जम्पशंस यहां पर आपको नहीं मिलेंगे। तो ये आपको यहां पर जो न्यू स्लैब रेट है आप ऑप्ट कर सकते हैं। अब दोस्तों यहां पर बात कर लेते हैं फर्म की, एलएलपी की, इन लोगों के लिए क्या स्लैब रेट होने वाली है। दोस्तों आप सभी को पता होगा कि फर्म्स और एलएलपी इनके लिए फ्लैट रेट 30% दी गई है, यानी जितनी भी आपकी इनकम हुई उसका 30% आपको यहां पर टैक्स चुकाना होगा।
इसी के साथ लोकल अथॉरिटी अगर आप हैं तो इस केस में यहां पर भी आपके लिए फ्लैट रेट थर्टी परसेंट का टैक्स चार्ज होने वाला है। दोस्तों अब यहां पर बात कर लेते हैं अगर आप एक कोऑपरेटिव सोसाइटी है, अगर आप कोऑपरेटिव सोसाइटी है तो इस केस में स्लैब रेट आपके लिए क्या होने वाली है, आइए समझ लेते हैं। तो दस हजार तक आपको जो है ten percent tax rate charge होने वाली है। दस हजार से बीस हजार की बात करें तो ट्वेंटी परसेंट और बीस हजार से ऊपर अगर जाती है तो थर्टी परसेंट की टैक्स चार्ज यहां पर आपको मिलने वाला है। दोस्तों अब यहां पर बात कर लेते हैं कंपनी की। तो अगर यहां पर कोई डोमेस्टिक कंपनी है तो उस केस में यहां पर अगर आपका टोटल टर्नओवर या ग्रॉस रिसिप्ट यहां पर फाइनेंशियल ईयर उन्नीस बीस के अंदर चार सौ करोड़ से ज्यादा नहीं है तो पच्चीस परसेंट का टैक्स रेट यहां पर आपको देना होगा। इसी के साथ अदर देन यहां पर जो कंपनी है, अदर डोमेस्टिक कंपनी है जिनके लिए थर्टी परसेंट टैक्स चार्ज रहेगा। अब यहां पर हम बात कर लेते हैं फॉरेन कंपनी है अदर देन डोमेस्टिक कंपनी, तो यहां पर अगर रॉयल्टी है, एफटीएस है, एफपीएस है, तो यहां पर आपके लिए जो होगा fees for technical service, fees for professional service, यहां पर आपको फिफ्टी परसेंट का टैक्स रेट लगेगा। अदर देन यहां पर जो है रॉयल्टी के अलावा अगर कोई इनकम है तो उस केस में फोर्टी परसेंट का टैक्स रेट यहां पर आपके लिए चार्ज होने वाला है। इसी के साथ दोस्तों आ जाते हैं यहां पर बात कर लेते हैं अब स्पेशल रेट्स की। तो यहां पर अगर आपको लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन हो रहा है तो ट्वेंटी परसेंट का टैक्स रेट यहां पर आपको लगेगा सेक्शन वन वन टू के हिसाब से। इसी के साथ सेक्शन वन वन टू ए के अंदर अगर यहां पर आप ट्रांसफर करते हैं equity shares of listed company या फिर इक्विटी ओरिएंटेड फंड्स के यूनिट्स या बिजनेस ट्रस्ट के यूनिट्स, तो इस केस में यहां पर आपको लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन होता है और एसटीटी अगर आपने पेड किया है तो एक लाख रुपए तक की यहां पर आपको छूट दी जाती है और एक लाख के ऊपर जो भी आपका लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन होगा इस पे ten percent tax rate charge होगा। इसी के साथ triple one A short term capital gain है, अगर आप ट्रांसफर करते हैं इक्विटी शेयर लिस्टेड कंपनी के या इक्विटी ओरिएंटेड फंड्स या बिजनेस ट्रस्ट, तो इस केस में फिफ्टीन परसेंट जो है टैक्स रेट चार्ज होगा। इसी के साथ अगर आप विनिंग में, लॉटरी में, क्रॉसवर्ड पजल्स में, रेस हॉर्सेस में अगर यहां पर अगर आप कमाते हैं तो यहां पर थर्टी परसेंट का टैक्स रेट चार्ज होगा। एंड अगर आपकी कोई अनएक्सप्लेन कैश है, इन्वेस्टमेंट है, एक्सपेंडिचर है, तो उस पे सिक्सटी परसेंट का यहां पर जो टैक्स रेट चार्ज होने वाला है। दोस्तों यहां पर बात कर लेते हैं सरचार्ज टैक्स के बारे में, यानी एडिशनल इनकम टैक्स यहां पर आपके लगने वाला है। अगर आपकी टोटल इनकम पचास लाख से ज्यादा है, एक करोड़ के अंदर है, तो टेन परसेंट का सरचार्ज लगेगा। इन केस अगर आप इंडिविजुअल है, एच यू एफ है, ए ओ पी है, बी ओ आई है, एक करोड़ से दो करोड़ की अगर आपकी इनकम है तो यहाँ पर पंद्रह परसेंट का सरचार्ज लगेगा। दो करोड़ से पांच करोड़ की इनकम है तो पच्चीस परसेंट और पांच करोड़ से ज्यादा है तो सैंतीस परसेंट तक का यहाँ पर आपको जो है सरचार्ज लगने वाला है। दोस्तों यहाँ पर एक और सेक्शन की हम बात कर लेते हैं, सेक्शन सत्तासी ए, जिसके अंदर आपको रिबेट दिया जाता है बारह हजार पांच सौ तक का। अगर आप इंडिविजुअल है, रेसिडेंट इंडिविजुअल है, आपकी इनकम पांच लाख तक है, तो यहां पर आपके ढाई लाख से ऊपर पांच लाख के अंदर यानी ढाई लाख पर आपको पांच परसेंट यानी बारह हजार पांच सौ का टैक्स बनता है। लेकिन अगर आपकी इनकम पांच लाख के अंदर है, पांच लाख से ज्यादा क्रॉस नहीं करती है, तो ये बारह हजार।
पाँच सौ आपके लिए पूरा का पूरा टैक्स फ्री हो जाएगा। यानी आपकी इनकम यहाँ पर जो स्लैब लिमिट थी इंडिविजुअल के लिए, जो रेसिडेंट इंडिविजुअल है, जो ढाई लाख थी, वो यहाँ पर बढ़कर अचानक ही पांच लाख हो जाएगी। अगर आप सत्तासी ए का यहाँ पर रिबेट लेते हैं तो आपकी इनकम पांच लाख से अगर कम रहती है तो यहाँ पर आप बेनिफिट इसका ले सकते हैं। यहाँ पर जो है आपको एक रुपए का भी टैक्स नहीं चार्ज होगा। दोस्तों ध्यान रखिएगा, यहाँ पर अगर आपकी तीन लाख की इनकम है और ढाई लाख का यहाँ पर आपकी स्लैब रेट है तो पचास हजार पर आपको पांच परसेंट देना होगा, यानी ढाई हजार रुपए है। तो इस केस में यहाँ पर पूरा का पूरा बारह हजार पांच सौ जो है वो यहाँ पर आपको टैक्स की छूट नहीं मिलेगी। ढाई हजार जितना भी आपका टैक्स बन रहा है, which ever is lower, वही यहाँ पर आपको छूट मिलने वाली है। तो यानी बारह हजार पांच सौ मैक्सिमम है, इससे कम का टैक्स हुआ दस हजार का बनता है टैक्स, तो उतना ही आपको छूट दिया जाएगा। लेकिन ध्यान रखिएगा आपकी टोटल इनकम और इन्वेस्टमेंट डिडक्शन करने के बाद यहाँ पर आपकी इनकम जो है वो पांच लाख के अंदर होनी चाहिए। दोस्तों इसी के साथ यहाँ पर बात कर लेते हैं हेल्थ एंड एजुकेशन सेस के बारे में। तो यहाँ पर आपका जो इनकम टैक्स निकल के आता है या फिर आपका सरचार्ज यानी एडिशनल इनकम टैक्स निकल के जो आता है, उस पर यहाँ पर आपको four percent health and education cess देना होगा। ध्यान रखिएगा दोस्तों, यहाँ पर हेल्थ एंड एजुकेशन सेस यहाँ पर जो है फोर परसेंट आप पे जो है एडिशनल इनकम टैक्स और इनकम टैक्स पे यहाँ पर चार्ज कर लिया जाएगा। तो दोस्तों आज के इस वीडियो के अंदर हमने जाना इनकम टैक्स स्लैब रेट के बारे में, कैसे यहाँ पर कितना परसेंट आपकी इनकम टैक्स स्लैब रेट होने वाली है, क्या यहाँ पर सरचार्ज और क्या एजुकेशन सेस और क्या रिबेट, और उसी के साथ साथ और भी अदर डिटेल्स यहाँ पर हमने इस वीडियो के अंदर कवर करने की कोशिश करी है। आज का वीडियो अगर आपको पसंद आए, चैनल को लाइक और सब्सक्राइब जरूर करेगा, ज्यादा से ज्यादा शेयर जरूर करेगा। धन्यवाद।